और नगर निकाय चुनाव को लेके Nation TV Bihar exclusive reporting आपको बिहार के सभी जिला मुख्यालय और नगर पंचायतों का आपको दिखा रही है। नगर निगम और नगर परिषद सभी का जो है लगातार हम विशेष कवरेज दिखा रहे हैं, क्योंकि नगर निगम का चुनाव बिहार में होने हैं। इसको लेके हालांकि संभावित तिथि अभी जारी नहीं किए गए हैं, लेकिन लगातार जिस तरीके से चुनाव आयोग काम कर रही है उससे स्पष्ट है कि जुलाई अगस्त में चुनाव हो सकता है। हाँ, अभी हम आए हुए हैं महुआ नगर परिषद में, चूँकि नगर परिषद बना है और इसको इंक्रीजिंग भी किया गया है, कई पंचायत को मर्ज किया गया है, तरौरा को भी इसमें शामिल किया गया है। अभी हमारे साथ रमेश सिंह जी जुड़ गए हैं एक्सक्लूसिव, पहली बार वार्ड के चुनाव लड़ने वाले हैं, संभावित उम्मीदवार हैं और इन दिनों तरौरा में खासे चर्चा में हैं। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि इनका चुनावी एजेंडा क्या कुछ है और महुआ में मर्ज किया है तरौरा, तो ऐसे में यहाँ क्या कुछ ये प्रतिक्रिया देंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे चैनल पे आपका।
धन्यवाद।
क्या शुभ नाम लिखते हैं?
रमेश कुमार सिंह।
तरौरा नगर नगर परिषद में शामिल हो गया है महुआ में, तो सरकार के प्रति क्या कुछ आभार व्यक्त करना चाहेंगे, क्या कुछ प्रतिक्रिया रहेगी, कुछ कमी भी रह गई यहाँ?
सरकार के प्रति तो बहुत बड़ा आभार व्यक्त है कि हम लोगों को पंचायत से नगर निकाय में ले लिया गया है, पर अभी हम लोग शहर के नज़दीक होते हुए भी बहुत चीज़ों से वंचित हैं। और मेरा यही प्रयास रहेगा, हम हमारे पिताजी इससे पहले भी पंचायत चुनाव में जुड़े हुए थे, हमने बहुत नज़दीक से पंचायत चुनाव को देखा है। लोगों को जो बुनियादी चीज़ होती है, बुनियादी चीज़ में लेने में भी बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मेरा मुख्य मकसद यही है कि वार्ड पार्षद का चुनाव एक गांव में अपनों के बीच के लोगों के द्वारा चुना जाता है, अपने बेटा भतीजा इसी में से कोई एक होते हैं और वह उनकी परेशानियों को बखूबी जानते हैं कि किनके साथ क्या परेशानी है। तो हमारा मुख्य मकसद यही रहेगा कि हम जो भी बुनियादी सुविधा है लोगों को बिना परेशानी के उनके दरवाजे पर दे सकें और समाज का वातावरण को सौहार्दपूर्ण रख सके।
क्योंकि पहले तो ग्रामीण इलाका था, अब चूँकि शहरी इलाका में शामिल हुआ है तरौरा, तो मन में क्या कुछ उभर रहा था, क्या कुछ सोच रहे थे कि चुनाव लड़ने की नौबत आ गई?
सामाजिकता तो हमारे ऊपर पूर्वजों से मिला है, तो मैं यही देखा है कि सामाजिकता तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ बिना किसी पद या प्रतिष्ठा के, लेकिन चुनाव मैं इसलिए आया हूँ कि किसी चीज़ को करने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए। और हमने देखा है छोटे छोटे वृद्धा पेंशन, इंदिरा आवास, यह सब लेने में लोगों को जो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, वह उस परेशानी को दूर करने के लिए और अपने समाज का विकास करके और पटल पर लाने के लिए हमारा भरपूर प्रयास रहेगा।
चुनाव भी नज़दीक आ गया, क्या अपील करेंगे वार्ड के लोगों से?
वार्ड के लोगों से अपील मेरा यही है कि मुझे बस एक बार आप मौका दीजिए। बहुत लोगों को दिए हैं, मुझे एक बार मौका दीजिए। अगर मैं उस काबिल नहीं उतर पाया तो मुझे भी उतार दीजिएगा, पर हम एक बार मौका चाहते हैं ताकि लोगों के बीच में यह दिखा सकें कि हमको जब चुन के भेजा जाता है तो प्रतिनिधित्व कैसे किया जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। रमेश सिंह जी एक्सक्लूसिव जुड़ गए थे। कुछ और यहाँ के लोग हैं, ग्रामीण लोग हैं, इन लोगों से भी जानेंगे कि माहौल इस बार का क्या कुछ कह रहा है। पहली बार वार्ड संख्या चार बना है, नया बना है और यहाँ की समीकरण भी, यहाँ के समीकरण कुछ न कुछ चेंज हो सकते हैं क्योंकि पहली बार लोग यहाँ पे वोट करेंगे। आपका क्या नाम हुआ सर?
नीरज कुमार सिंह।
क्या कहेंगे, कई प्रत्याशी आमने सामने रहेंगे, मौजूदा स्थिति में तरोरा का जिस तरीके से अपेक्षा किया गया, लोगों का कहना है, तो क्या लगता है रमेश सिंह जी अगर चुनाव जीतते हैं तो वार्ड का विकास हो जाएगा?
होगा अच्छा से होगा। होगा।
अभी वार्ड में क्या समस्या है?
अभी समस्या तो बहुत दिन से है। नाला का है जल नल का जो पानी है उधर बह रहा है और बहुत सारी समस्या है।
आप आप क्या कहेंगे?
हम भी यही कहेंगे कि समाज के लोगों को अच्छा से अच्छा वार्ड चुनना चाहिए, प्रतिनिधि अच्छा चुना जाए जो समाज के लिए विकास हो। समाज के लिए नाला बने, रोड बने, जल नल योजना जो सरकार हम लोग को दिया उसका भी अच्छा से व्यवस्था संचालन हो। इस सब के लिए अच्छा वार्ड चुने, अच्छा प्रतिनिधि चुने, जो सब चीज़ के लिए हमारे समाज को उपलब्ध लाकर योजना को कराए। यही सब हम।
बहुत बहुत शुक्रिया। एक एक रिपोर्ट नगर निकाय चुनाव को लेके हम लगातार आपको दिखा।